जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल के लब आजाद हैं तेरे, NewsClick पर मेरे साथ। बोल के लब आजाद है तेरे। नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं अभिसार शर्मा। इस देश की जनता की किस्मत भी बहुत अजीब है दोस्तों। पहले नोटबंदी के दौरान देखिए इस तरह से उन्हें लाइन में लगवाया गया था। लाइन में लगकर सौ डेढ़ सौ लोगों की मौत हो गई थी दोस्तों। और उस वक्त सरकार ने हमें यह बताया था कि नोटबंदी का कोई नुकसान देश को नहीं हुआ। आज भी, आज भी यह सरकार मानने को राजी नहीं है कि नोटबंदी से हमारी अर्थव्यवस्था पूरी तरह से धराशायी हो गई। और आज एक बार फिर उस जनता को लाइन में लगना पड़ रहा है। नहीं, मैं ऑक्सीजन के लिए नहीं कह रहा हूं, मैं अस्पताल में बिस्तरों के लिए नहीं कह रहा हूं, मैं रेमडेसिविर के लिए भी नहीं कह रहा हूं, मैं आपको यह लाइन दिखा रहा हूं। शमशान घाट के बाहर पार्थिव शरीर की लाइन लगी हुई है। यह इस देश की जनता की नियति है, यह इस देश की किस्मत है। यहां एक बार फिर उन्हें लाइन में लगना पड़ रहा है। और सिर्फ यह नजारा नहीं है, यह देखिए सफेद चादर में लिपटी ये लाशें किस तरह से सड़क के बाहर के साथ साथ इन्हें लिटा दिया गया है और इनकी भी लाइन लगाई गई है। और आप जानते हैं नोटबंदी के दौरान सरकार के रवैये और अब सरकार के रवैये में क्या समानता है। आज भी सरकार और बड़े-बड़े राज्य, खासकर जो भारतीय जनता पार्टी शासित राज्य हैं, वो मानने को ही राजी नहीं है कि यह बड़ा संकट है। अगर विश्वास नहीं है तो मैं आपको लेकर चलना चाहूंगा मुख्यमंत्री YogiAdityanath के इस बयान की तरफ। एएनआई यूपी को दिया गया इनका यह बयान। जी हां, वही एएनआई जिनके बारे में उन्होंने कुछ एक बहुत अच्छा शब्द कहा था। पिछले तीन दिनों में कोविड के जो केसेस हैं वो नीचे गए हैं। इस वक्त UttarPradesh के अंदर ना बिस्तर की, ना ऑक्सीजन की, ना दवाइयों की कमी है। ये हैं आपके मुख्यमंत्री। आगे देखिए वो क्या कह रहे हैं। जो भी अस्पताल ऑक्सीजन की कमी को लेकर गलत क्लेम्स करेंगे, गलत दावे करेंगे, उन पर एक्शन होगा। इस तरह से दोस्तों अस्पतालों को धमकाया जा रहा है। और मैं आपको कहीं और लेकर नहीं चलना चाहूंगा, मैं आपको इंडिया टुडे की इस खबर की तरफ लेकर चलना चाहूंगा आपके स्क्रीन्स पर। क्या कह रही है खबर? Covid crisis intensifies in Uttar Pradesh, hospitals in Meerut face scarcity of oxygen. Meerut जैसे शहर में जो कि Delhi से सिर्फ साठ किलोमीटर दूर है, UttarPradesh के बड़े शहरों में वहां पर ऑक्सीजन की कमी है। और अब मैं आपको बताना चाहता हूं, मेरे पत्रकार मित्र ब्रजेश ने यह खबर मुझे फॉरवर्ड की है। दर्दनाक ऑक्सीजन की आस में Meerut में 21 लोगों की मौत। और हमारे जो UttarPradesh के मुख्यमंत्री हैं वो दावा ये कर रहे हैं कि जो भी अस्पताल ये दावा कर रहे हैं कि ऑक्सीजन की कमी है उन पर एक्शन होगा। वो मानने को ही नहीं राजी हैं कि कोई संकट है। कहते हैं कहीं पर कोई बिस्तर की कमी नहीं है, कोई ऑक्सीजन की कमी नहीं है। दोस्तों, आपको अंदाजा नहीं है, मैं और मेरे कुछ जानकार कोशिश कर रहे हैं कि लोगों तक मदद पहुंच सके। हमें इतनी मिन्नत करनी पड़ रही है, आप बिल्कुल नहीं सोच सकते हैं। आज ये सरकार ये मानने को ही राजी नहीं है कि उसके सामने एक बहुत बड़ी समस्या है। एक और तस्वीर देखिए, एक और खबर देखिए, सिहरन पैदा करने वाली दोस्तों। और ये पत्रकार महेश लांगा ने इस, इसके बारे में चर्चा की अपने ट्विटर टाइमलाइन पे, जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं। Just in, Surat is facing acute shortage of oxygen. If the supply is not restored, 4,000 patients in and around private 400 hospitals in the city will be discharged as hospitals are scrambling for oxygen supply. Indian Medical Association Surat, यानी कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन सूरत यह कह रहा है कि अगर सूरत के अंदर ऑक्सीजन मुहैया नहीं कराई गई तो कम से कम 400 अस्पतालों के अंदर भर्ती 4000 मरीजों को बाहर कर दिया जाएगा। इन 4000 मरीजों के साथ क्या होगा मुझे बताइए। मैं जानता हूं दोस्तों, चाहे UttarPradesh हो, चाहे गुजरात हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, मृतकों के आंकड़े को ये लोग दब, लगातार दबा रहे हैं। मगर क्या आप दर्द को कम कर पाओगे? वो जो 4000 लोग जिन्हें सूरत के अस्पतालों से बाहर कर दिया जाएगा, या वो जो 21 लोगों की मौत हुई है Meerut के एक अस्पताल में जिसका जिक्र मैंने अभी अभी किया, अगर आप उन आंकड़ों को दबा दो योगी जी या रूपाणी जी, अगर आप उन आंकड़ों को दबा भी दो, क्या वो हकीकत खत्म हो जाएगी कि किसी की मां, किसी के पिता, किसी के बेटे की मृत्यु हुई है? आपके अंदर की इंसानियत कहां गई? आप इतने, इतनी बेरुखी किस लिए? जनता से क्या दुश्मनी है आपको भाई? सिर्फ इसलिए कि आपको अपनी राजनीतिक साख बचाए रखनी है? आप तमाम राजनीतिक हदों को पार कर देंगे। और हकीकत यह है कि ये लोग सिर्फ और सिर्फ अपनी साख बचाना चाहते हैं और कुछ नहीं। अब मैं आपके सामने कुछ प्रमाण पेश करने वाला हूं। दोस्तों, कल ऑस्ट्रेलिया के एक अखबार ने यह खबर छापी थी जो आपके स्क्रीन पर है कि प्रधानमंत्री NarendraModi ने पूरे भारत को कोरोना की आग में झोंक कर रख दिया। अब एक अखबार ने लिखा है, हकीकत है। अब ऑस्ट्रेलिया की उस अखबार ने जो खबर छापी, उसके जवाब में हमारा जो उच्चायोग है उन्होंने उस अखबार को खत लिख दिया। क्या खत लिखा मैं आपको बताता हूं।
It is astonishing to see that your respected publication has chosen to reproduce a completely baseless, malicious and slanderous article without bothering to check the facts of the case with any authorities in the government of India. It appears that the report has been written only with the sole objective of undermining the universally acclaimed approach taken by the government of India to fight against the deadly global pandemic at this decisive moment. यहां पर भारत सरकार क्या कह रही है इस अखबार को कि हम जिस तरह से कोरोना से मुकाबला कर रहे हैं उसकी दुनिया भर में तारीफ हुई है। आप भारत सरकार की कोशिशों को कम करके आंक रहे हैं, आपने तथ्यों की पड़ताल नहीं की। अरे महोदय, तथ्यों को तो आप दबा रहे हैं। हम्म, दबा रहे हैं कि नहीं दबा रहे हैं बताइए। और आप जानते हैं दोस्तों, मुझे बहुत हंसी आती है। आप जानते हैं प्रेस की आजादी को लेकर भारत का स्थान क्या है 180 देशों में? भारत का स्थान है 140 और हम लगातार गिरते जा रहे हैं। और ऑस्ट्रेलिया का स्थान जानते हैं क्या है? ऑस्ट्रेलिया का स्थान है 25, हमसे कहीं आगे हैं वो, और हम ऑस्ट्रेलिया को ज्ञान दे रहे हैं। एक और चीज मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों, आपके स्क्रीन पर यह है पैट कमिंस, ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं। आप जानते हैं इन्होंने कितने का दान किया है? पचास हजार डॉलर, ताकि भारत की लड़ाई में मदद मिल सके। पैट कमिंस को क्या जरूरत थी दोस्तों कोरोना में हमारी मदद करने की, एक ऑस्ट्रेलियाई प्लेयर को? और हमारे किसी क्रिकेटर ने इस आपदा के बारे में एक शब्द बोला है? आपने सुना है विराट कोहली के मुंह से, रोहित शर्मा के मुंह से, किसी भी क्रिकेटर के मुंह से? क्यों नहीं बोलते हैं मैं बताता हूं, क्योंकि अगर ये बोलेंगे ना तो इन्हें लगता है कि मोदी सरकार नाराज हो जाएगी। फिर कहीं ना कहीं मोदी सरकार को यह स्वीकार करना होगा कि इस देश में कोरोना को लेकर संकट है। अरे शर्म आनी चाहिए हमारे सेलिब्रिटीज को, शर्म आनी चाहिए हमारे क्रिकेटर्स को। और एक और बात अब मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, अमेरिका में क्या हुआ। कल व्हाइट हाउस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ और यह पत्रकार उमाशंकर सिंह ने अपने ट्विटर टाइमलाइन पर डाला है। सवाल यह पूछा गया कि भारत सरकार ने ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया पर कोरोना नियंत्रण को लेकर किए जाने वाली आलोचनात्मक टिप्पणियों को हटाने का आदेश दिया है। यह सवाल किया गया। जवाब जेन साकी का, यह दुनिया भर में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अमेरिकी विचार से मेल नहीं खाता। आज अमेरिका हमारी मदद कर रहा है, वैक्सीन के अंदर जो कच्चे माल का इस्तेमाल होता है उसको लेकर वो हमारी मदद कर रहा है, मगर अभिव्यक्ति की आजादी को लेकर देखिए हमारी पोल इस तरह से खोली जा रही है। और एक और खबर देखिए दोस्तों, ये वॉशिंगटन पोस्ट की खबर है। वॉशिंगटन पोस्ट भी ये लिख रहा है कि ट्विटर ने उन तमाम ट्वीट्स को हटा दिया जिन्होंने भारत सरकार यानी कि मोदी सरकार की आलोचना की थी, खासकर इन्होंने जिस तरह से Pandemic का सामना किया है, किस तरह से इन्होंने समाधान किया है।
मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने नवंबर 2020 को क्या दावा किया था, आप भी यह दावा सुनिए और उनके दावे को दिमाग में रखकर यह देखिए कि आज पिछले 24 घंटों में करीब 2771 लोग मारे गए हैं। सुनिए इन्होंने क्या दावा किया था।
अभी अमेरिका का नतीजा आ रहा है। अमेरिका में क्या आरोप लगा कि डोनाल्ड ट्रंप कोरोना को ठीक ढंग से हैंडल नहीं कर सका, यही है ना आरोप। लेकिन 130 करोड़ के देश को मोदी जी ने कोरोना से बचा लिया, समय पर फैसला लेकर के, ये हमको समझना चाहिए।
और बात यहां नहीं रुकती, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के पास एक औरत पहुंचती है, वो अपने बेटे के लिए मदद मांग रही होती है और आप जानते हैं गजेंद्र सिंह शेखावत क्या कहते हैं? गजेंद्र सिंह शेखावत कहते हैं आप बालाजी को नारियल चढ़ाओ, सब ठीक हो जाएगा। सुनिए उन्होंने कहा क्या, देखिए।
बालाजी महाराज जी नारियल चढ़ा ठीक है, हाँ, बालाजी महाराज ठीक है।
ये लोग कौन हैं? ये लोग मुख्यमंत्री हैं, ये लोग बीजेपी के अध्यक्ष हैं, ये लोग केंद्र में मंत्री हैं। और अब भी आप ये सोचते हैं कि मैं आंख मूंदे इस पर कोई टिप्पणी ना करूं। पंजाब में समस्या है, महाराष्ट्र में समस्या है, मगर क्या आपने पंजाब के मुख्यमंत्री को या महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री को इस तरह के बयान देते हुए देखा है कि वो अपने ही लोगों पर, अपने अस्पतालों पर दबाव डालने की बात कर रहे हैं? मैं आपको बताता हूं कैप्टन अमरिंदर सिंह क्या कह रहे हैं। Situation of oxygen supply in Punjab is extremely critical due to rising COVID-19. I request Home Minister Amitshah and Union Health Minister Dr. Harshvardhan to urgently enhance daily quota and to ensure allotted liquid manufacturing oxygen supplies are released to Punjab. गुहार लगा रहे हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह कि पंजाब के अंदर ऑक्सीजन की लगातार कमी आ रही है, इसलिए हाथ जोड़कर प्रार्थना है Amitshah और हर्षवर्धन से कि आप लोग ऑक्सीजन जो है वो पंजाब को मुहैया कराएं। आप मुझे बताइए ना, एक मुख्यमंत्री है कैप्टन अमरिंदर सिंह जो केंद्र सरकार से अपील कर रहा है, वो मान रहा है कि मेरे राज्य के अंदर ऑक्सीजन को लेकर संकट है, और दूसरी तरफ ये मुख्यमंत्री हैं, वो मानने को ही तैयार नहीं है कि कोई संकट है। भूल जाइए ऑक्सीजन, वो ये कह रहे हैं कि हालात बेहतर हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये लोग आंकड़ों को दबा रहे हैं। आपकी स्क्रीन पर Haryana के मुख्यमंत्री ManoharLalKhattar, इनसे सवाल पूछा गया कि आंकड़ों को क्यों छुपाया जा रहा है, तो कहते हैं कि आंकड़ों पर शोर करने से कोई मुर्दा जिंदा थोड़ा ना हो जाएगा। सुनिए इनकी बात।
मीडिया इसमें जो मौत हो रही है डेली, उनका आंकड़ा अपडेट मेरा डेली मतलब बीस से
आंकड़ा जो है ना, वो उसका उसका आंकड़ा नहीं कर रहे। और पीआरओ का ये कहना है कि हम भाईचारे में मीडिया को देते हैं, हमारी जनता के प्रति कोई जवाबदेही नहीं है।
क्या क्या जवाबदेही नहीं है किस बात की?
ऐसा ऐसी बात कह दी जनता के प्रति कि हम सिर्फ डाटा देने की
डेली बीस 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 बाईस डेथ हो रही है लेकिन कोई डाटा किसी तरह की कोई जानकारी नहीं दी जा रही। कम से कम एक पहले।
अच्छा साथ साथ ये भी बात है सीएम साहब।
देखिए देखिए, जिस प्रकार का ये संकट आया है, इस संकट में हमको डाटा के साथ नहीं खेलना है। हमको लोगों का कैसे स्वास्थ्य ठीक हो, कैसे उनको हम राहत पहुंचा सकें, सारा ध्यान हमारा सब उधर ही होना चाहिए। अब जिसकी डेथ हो गई है वो वापस हमारे शोर मचाने से जीवित होता नहीं है। हम हर संभव हम हर संभव प्रयत्न करेंगे कि सब लोगों को बचाया जाए।
और मौतों का आंकड़ा छुपाया जा रहा है।
आज मैं इस देश की जनता से पूछना चाहता हूं, इंसानियत किसमें है दोस्तों? कैप्टन अमरिंदर सिंह में है या YogiAdityanath में है? मैंने दोनों के बयान आपको दिखाए हैं। आप ये नहीं कह सकते कि मैंने किसी के साथ पक्षपात किया है। आपके सामने हकीकत है और इस देश की जनता होने के नाते यह आपको सोचना है कि यह हो क्या रहा है इस देश के अंदर। और सबसे ज्यादा अफसोस की बात दोस्तों कि हमारे सेलिब्रिटीज पूरी तरह से खामोश हैं। पैट कमिंस ने पचास हजार रुपए की मदद की बात की, मगर मैं आपसे जानना चाहता हूं कि क्या आपने अमिताभ बच्चन को कुछ कहते हुए सुना, शाहरुख खान को कुछ कहते हुए सुना, अक्षय कुमार को कुछ कहते हुए सुना, अजय देवगन को कुछ कहते हुए सुना, सलमान खान, आमिर खान को कुछ कहते हुए सुना? क्यों नहीं कहना चाहते ये? उल्टा ये जो आदमी है अनुपम खेर, इन्होंने अपने एक ट्वीट में कहा था कि आएगा तो मोदी ही। अब भी ये मोदी की सेवा कर रहे हैं। और मैं आपको बताता हूं, जो तमाम नाम मैंने आपको बताए थे, इन्होंने क्यों कुछ नहीं कहा दोस्तों? क्योंकि जब आप मदद के लिए ट्विटर पर बात करेंगे कि लोगों की मदद करो, तो इससे क्या होगा? इससे इस बात की पुष्टि होगी कि इस देश में एक समस्या है। दुनिया भर में संदेश जाएगा कि देखिए अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, सलमान खान, ये लोग मदद की अपील कर रहे हैं, ये लोग मदद की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए ये लोग खामोश हैं। और मदद कौन कर रहा है? मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि बॉलीवुड के सेलिब्रिटीज मदद नहीं कर रहे हैं। भूमि पेडनेकर जो कि एक एक्ट्रेस हैं, जीशान आयूब, तापसी पन्नू, स्वरा भास्कर, ये लोग पहले भी बोलते रहे हैं, अब भी बोल रहे हैं और आगे भी बोलते रहेंगे। फरहान अख्तर, ये तमाम चेहरे आज भी अपनी बात रख रहे हैं, मगर इन्हें तो पहले भी गरियाया जाता रहा था और अब भी ये काम करने के लिए दावे के साथ कह सकता हूं कुछ दिनों बाद कहा जाएगा ये लोग देशद्रोही हैं। वाकई दोस्तों शब्द नहीं रह जाते मेरे पास जब मैं इस तरह की संवेदनहीनता देखता हूं। एक ऐसा दिन नहीं गुजरता है जब एक मैं खुद को एक ऐसे लम्हे में पाता हूं जब मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं। मेरे पास कॉल्स आते हैं, लोग मदद की गुहार करते हैं, उनमें से मुश्किल से पांच या दस फीसदी की मदद कर पाता हूं। नब्बे फीसद केसेस में पूरी तरह से हताश हूं, पूरी तरह से बेबस हूं।
मगर हां, एक बार फिर आप सबसे अपील करना चाहूंगा, हालात बहुत खराब हैं दोस्तों, बाहर मदद नहीं है, ऊपर से सरकार आपके दर्द को भी मानने से इनकार कर रही है, इसलिए मास्क पहनिए, घर में रहिए, बाहर भी जाएं तो अपना ख्याल रखिए, हाथ को लगातार सैनिटाइजर से धोइए, बच्चों का ख्याल रखिए, बुजुर्गों का ख्याल रखिए। यह दौर गुजर जाएगा, मुझे पूरा विश्वास है। यह देश किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की उदासीनता के चलते दफन नहीं हो जाएगा, मगर यह वो ऐसा लम्हा है जिसमें आप और हम सब किसी ना किसी नुकसान का सामना कर रहे हैं, किसी ना किसी बड़ी त्रासदी का सामना कर रहे हैं। मैंने भी किया है और आप भी कर रहे होंगे। हिम्मत बांधे रखिए, सावधान रहिए, सतर्क रहिए। मेरी आप सबसे बस यही अपील है दोस्तों। बोल के लब आजाद हैं तेरे में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।